बीजेपी को 2019 में हराने के लिए मायावती का सहारा लेंगे अखिलेश अधिकतर सपा नेताओं को लगता है कि 2019 लोग सभा चुनाव में भाजपा के विजेरत को रोपने के लिए सपा को मायावती के साथ चुनाव पूर्व गठ बंधन कर लेना चाहिए Economics Times की खबर के मुताबिक सपा के कई दिगगज नेता यहां तक की राष्ट्रिय कार्यकारिनी के सदस्य भी यही मानते हैं कि BJP के हाथों लगातार दो हार के बाद सपा को बस्पा के साथ हाथ मिला लेना चाहिए सपा सरकार में कैबिनेट मंत्री रहे एक मुस्लिम नेता ने ईटी को बताया कि यूपी विधान सभा चुनाव में करारी हार के बाद सपा बस्पा गठ बंधन मजबूरी है स्वान्य अखिलेश यादव द्वारा गठित की गई सपा राश्ट्रिय कार्यकारिनी के तीन बड़े सदस्यों का मानना है कि दोनों पाटियों सपा बस्पा के लिए गठ बंधन बहुत जरूरी है हालां कि कई सपा नेता मायावती के राजनीती करने के तरीके को लेकर काफी सजग हैं खबर के मताबिक एक वरिष्ट सपा कार्यकरता का कहना है कि समस्या यह है कि मायावती के मन को कोई नहीं जानता खबर के मताबिक ज्यादातर बस्पा नेताओं का भी यही मानना है कि सपा बस्पा गठ बंधन होना चाहिए हालां कि सपा नेताओं के विपरीत बस्पा नेता चुनावी पराजा के बाद मायावती के दृष्टिकों के बारे में कोई आभास न मिलने पर राजनीतिक भविश्य को लेकर चुप्पी साधे बैठे हैं 1995 का गेस्ट हाउस कान्ट बन सकता है रोडा सपा ने आधिकारिक तोर पर बस्पा के साथ चुनाव पूर्ल गठ बंधन बनाने के ये कोई इशारा नहीं दिया है लेकिन पार्टी के कार्यकरताओं के बीच इसको लेकर कोलाहल की स्थिती है हाला की 1995 का गेस्ट हाउस कान्ट सपा बस्पा को एक साथ लाने से रोग सकता है लेकिन सपा के राष्ट्रिय कार्यकारिनी के सदस्यों का मानना है कि अखिलेश यादव के नेतरित्व के साथ मायावती तालमेल बिठाने के बारे में सोच सकती है भाजपा द्वारा योगी आदित्यनात को यूपी का सियम बनाकर हिंदू काट खेले जाने के बाद से ही सपा बस्पा गठ बंधन के कयास लगाए जाने लगे हाला कि सपा नेताओं का मानना है कि सपा बस्पा गठ बंधन का पहला संकेत अगले साल मायावती की राज्य सभा सदस्यता के खत्म होने के बाद देखा जा सकता है क्योंकि बस्पा के पास पर्याप्त संख्या बल नहीं है जो मायावती को दोबारा राज्य सभा भेज सके माना जा रहा है कि सपा मायावती को अपने बल पर राज्य सभा भेज सकती है जो दोनों पाटियों के गठ बंधन का पहला संकेत हो सकता है